नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं mybigguide स्मार्ट क्लास में। दोस्तों, आपने एक्सेल में काफ़ी सारे फार्मूले सीखे होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे आप एक्सेल में परसेंटेज बहुत आसान तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, आपके बहुत काम आने वाला है।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, हमने एक छोटी सी टेबल बनाई है जिसमें हमने सुरेश और रमेश को कुछ अंक दिए हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हमने कॉलम्स को कुछ नाम भी दिए हैं आपको समझाने के लिए, ए, बी और सी। तो ए में हमने मैक्सिमम मार्क्स यानी पूर्णांक को रखा है, बी में हमने स्कोर यानी प्राप्तांक को रखा है और सी में हमने प्रतिशत यानी परसेंटेज को रखा है। अब पहला वाला जो सेक्शन है उसमें हम आपको ये समझाएंगे कि अगर आपके पास मैक्सिमम मार्क्स और स्कोर है तो आप प्रतिशत कैसे निकाल सकते हैं। ये दो तरीके से निकाला जाता है। पहला तो अगर आपने सेल को प्रतिशत में कन्वर्ट नहीं किया है तो, यानी अगर आपने सेल की फॉर्मेट परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं की है तो आप प्रतिशत कैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर 600 में से और 24 अगर स्कोर हुआ है तो ये इसका कितने प्रतिशत होगा, ये हम कैसे पता करेंगे। तो इसके लिए आप यहाँ पर सिंपल सा एक फार्मूला टाइप करेंगे। इसके लिए आप लगाएंगे इक्वल टू और सबसे पहले जो स्कोर आपको मिला है उस कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, यानी कॉलम बी को, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। उसके बाद आप स्टार यानी गुणा का निशान लगाएंगे, उसके बाद लिखेंगे आप 100, यानी अब आपने स्कोर में 100 को गुणा कर दिया है। उसके बाद आप लगाएंगे बटे का निशान, इसे कहते हैं हम ऑब्लिक, और इसके बाद आप सेलेक्ट करेंगे मैक्सिमम मार्क्स को। तो ऐसा करने से जब आप देखेंगे कि ये जो स्कोर हुआ था ये 4% है। अब इसका दूसरा तरीका क्या है, अगर आपने सेल को परसेंटेज में कन्वर्ट कर रखा है, यानी आप यहाँ पर देखेंगे ऊपर नंबर्स में एक आइकन आपको दिखाई देगा परसेंटेज स्टाइल, इसको आप क्लिक करेंगे तो आपका ये जो सेल है उसमें परसेंटेज का आइकन आने लग जाएगा। अगर ये आपने कन्वर्ट कर रखा है तो परसेंटेज निकालना बहुत आसान है। आपको सिंपल बराबर का निशान लगाना है, पहले आपको स्कोर को सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको ऑब्लिक करना है यानी बटा करना है, और उसके बाद आपको मैक्सिमम मार्क्स को सेलेक्ट करना है। तो ऐसे जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे वैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर 4% निकल के आ जाएगा। अब इसका थोड़ा सा उल्टा कर लेते हैं, आपको प्रतिशत निकालना है किसी पूर्णांक का, यानी आपको 600 का 4% निकालना है, तब आप क्या करेंगे। तो स्कोर को हम हटा देते हैं और हम निकालते हैं 600 का 4%। तो इसके लिए आपको करना होगा, आपको लगाना होगा यहाँ पर बराबर का निशान। इसके बाद में आपको जो कॉलम ए है, जो पूर्णांक है आपका, उसको सेलेक्ट करना होगा, आपको फिर गुणा का निशान लगाना होगा और उसके बाद जो आपका प्रतिशत का जो कॉलम है उसको सेलेक्ट करना होगा, यानी हमें निकालना है 600 का 4% और इसको आपको भाग देना होगा 100 से। हमने यहाँ पर 600 को सेलेक्ट किया, उसको गुणा किया हमने 4 से और उसको भाग दिया हमने 100 से, यानी कि 600 को मल्टीप्लाई किया 4 से और डिवाइड कर दिया 100 से। इसको आप जैसे ही एंटर करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो स्कोर है वो 24 मिल जाएगा। अब आप प्रतिशत को अपने हिसाब से बदल सकते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर जैसे आप परसेंटेज चेंज करेंगे उसके हिसाब से यहाँ पर जो अंक हैं वो भी बदलते जाएंगे। अब दूसरा तरीका देख लेते हैं, यदि आपने उस सेल को, जो प्रतिशत वाला सेल है उसको आपने परसेंटेज की स्टाइल में कन्वर्ट कर रखा है तो ये और भी ईजी हो जाता है। आपको सिंपल यहाँ पर बराबर का निशान लगाना है, ए को सेलेक्ट करना है और सी को उससे मल्टीप्लाई कर देना है, यानी प्रतिशत को उससे गुणा कर देना। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो परसेंटेज है उसके हिसाब से आपको यहाँ पर प्राप्तांक मिल जाएंगे। अक्सर करके हम Marksheet या ऐसा कुछ भी बन, जब बनाते हैं तो ये परसेंटेज का जो फार्मूला है ये बहुत काम आता है। ऑफिस में भी कई जगह हमें इन चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें बताइए।
आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारी वेबसाइट www.mybigguide.com पर जाना ना भूलिए, क्योंकि आपको वहाँ पर ढेर सारे कंप्यूटर के टिप्स और ट्रिक्स मिलने वाले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।